स्वतन्तिफता दिवस के मौके पर भाशण देते हुए सियम नितीश कुमार ने विक्सित बिहार का संकल्प दो राया, साथी विधानसभा शुनाव से पहले 12 लाख युबाओं को नौकरी और कुल 34 लाख युबाओं को रोजगार देने का संकल्प लिया, सियम के इस बयान पर बिहार की सियासत गर्माती दिख रही है। तोलन किया, इस मौके पर सियम नितीश कुमार ने बहुत बड़ा संकल्प दोहराया, सियम नितीश ने बिहार को विक्सित बनाने का संकल्प दोहराते हुई, विधानसभा शुनाव से पहले 12 लाख युवाओं को नौकरी और कुल 34 लाख युवाओं को रोजगार देने की बात कही। सियम नितीश के 12 लाख नौकरी और 34 लाख युवाओं को रोजगार देने के बयान के बाद बिहार की सियासत गर्माती नजर आ रही है, बिहार की बदकिस्मती है, काज बिहार एक ऐसे हाथों में है, जिस अचे तवस्था में खड़ा है, आर्जेडी और कॉंग्स के नीता सियम नितीश कुमार के संकल्प पर तंज कस रहे है, ध्यान रखे कि कदा चार मुक्त क्या वो नियुक्ति कर पाएंगे, जब किस सरकार में जेडियू के सहीऊ की, हम और पीजेपी के नेता ये मानते हैं, कि सियम नितीश हमेशा विकास की बात करते हैं, और ऐसे में पहले पर लाग ने को नपड़िया देने इसमें कहीं कोई यह नहीं है तुकि को करने वाले आदमी हैं अगर उनको हर तरह से सहयोग मिलेगा तो निश्ची तो करेंगे इसा हमको इस्वास है बिहार में रोजगार और नौकरी हमेशा से बड़ा मुद्ता रहा है ऐसे में सीम नितिश के वादे पर राजनिती गर्माना लाजमी है क्योंकि बिहार में अगले ही साल विधान सभा के जुनाओं बोने जा रही है निउस 18 के लिए पटना से रवियस नारायन और अमित कुमार के साथ बेरो रिपोर्ट तो रोजगार पर सियासी पलटवार को भी समझ लीजी बिहार में अगले साल विधान सभा का चुनाओं है और 2020 का चुनाओं रोजगार और नौकरी के मुद्दे पर लड़ा गया था तब आरजडी के तेजस्वी आदब ने 10 लाख नौकरी का वादा किया था सियम नितीश कुमार ने तब 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार का वादा किया था हाल के दिनों में बिहार में खूब नौकरियां दी गई हैं खूब जोईइनिंग कराई गई हैं RGD के नेता इन्न नौकरियों का क्रेडिट तेजस्वी आदब को देते है RGD नेतां का कहना है कि तेजस्वी आदब डिपटीय सियम थे इसलिए लोगों को नौकरी मिली हाला कि सियम नितीश कुमार साफ कर चुके हैं कि वो सियम है और नौकरी उन्होंने ही दी लेकिन आरजवेडी 2025 के विधान सवाचुनाओं में इस मुद्दे को भुनाने का भरपूर प्रियास करेगी अब नितीश कुमार ने 10,0,00 से आगे बढ़ते हुए बहुत बड़ा वादा कर दिया है सियम नितीश कुमार ने अब 34,0,00 युबाओं को रोजगार की बात कह दी है जबकि 10 की जगहे चुनाब से पहले 12,0,00 युबाओं को नौकरी का वादा कर दिया है नितीश कुमार ने इस बादे के जरिये पहुत बड़ी लकीर खीशती है जिसको काट पाने आर्जेटी के लिए आसान नहीं दिख रहा है यही बज़ा है कि नितीश कुमार के दाबे पर सियासत तेज हो गई है क्योंकि बिहार में रोजगार के अभाब में लोगों का पलायन होता है यह जग्ज जाहिर है अगर इतनी नौकरी और रोजगार मिल जाए तो तस्वीर बदल जाएगी और इसका फाइदा चुनाव में भी मिलेगा अठतर बे स्वतनतुता देवस पर मुखमंत्री नितीश कुमार ने केंद्री की ओर से मिलेगा